हेलो दोस्तों, welcome to Asruphiya kitchen. मेरे किचन में आने के लिए आप लोग को बहुत बहुत धन्यवाद है। तो दोस्तों, आज मैं आप लोग के लिए लेकर आ गई बहुत ही सिंपल एंड टेस्टी bathua Sag ki recipe. तो Bina masala के बना के दिखाने वाले हूँ, तो ज़रूर देखिए। तो उसके लिए सबसे पहले हम लहसुन का जो लहसुन, एक लहसुन को हम छील लिया और bathua Sag को हमने अच्छा से साफ़ करके उसमें छोटे छोटे पीसेस में कर लिया और ले लिया दस बड़ा हरी मिर्च। अगर आप लोग को तीखा पसंद है तो थोड़ा कम कर सकते हो, मेरे को तीखा पसंद है इसलिए मिर्ची का क्वांटिटी थोड़ा ज़्यादा डाल रही हूँ। अब गैस पे कढ़ाई रख के एक एक करके सारी साग को डाल दे रही हूँ। तो सारा साग हमारा डालने के बाद गैस को ऑन करके फिर हम साग को अच्छी तरीक़े से बॉईल कर लेंगे। तो साग हमारा डाल चुका है, अब डाल दिया स्वाद के अनुसार सॉल्ट और एक गिलास करीब पानी। अब गैस को ऑन करके हम साग को अच्छी तरीके से बॉईल कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, साग जो है हमारा आधा पक चुका है और पानी सुखा लेंगे। इसका साग का पानी जो है पूरा तरीक़ा से पानी सुखा लेंगे। तो थोड़ा अच्छे से मिक्स कर दिया। तो ये देखिए दोस्तों, साग से पानी पूरा सूख चुका है। अब इसको हमने पेस्ट बना लेंगे, मतलब पीस लेंगे। तो हम ग्लास की मदद से पीस रहे हैं। अगर आप लोग को चाहिए तो मिक्सी में भी पीस सकते हो। तो मिक्सी में पीस के उसका टेस्ट मुझे उतना अच्छा नहीं लगता है, इसलिए मैंने गिलास की मदद से पीस ले रही हूँ। तो अच्छा से पीसने के बाद हम डालेंगे जो हम चावल का मार जो फेंक देते हैं, हमेशा फेंक देते हैं, आज उसी को डाल के हम ये सब्ज़ी बना लेंगे। और खाना में भी बहुत टेस्टी लगता है। आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। अगर अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट करके बताइएगा। अगर मेरे चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में रहने का बेल आइकन भी क्लिक कर दीजिएगा। तो हमने क्या किया, क्या सारा जो साग है अच्छे से पीस के फिर हमने गैस को ऑन कर लिया, कुकर गैस पे कढ़ाई बिठा के। अब जो चावल का मार हमने पहले से निकाल के रखा था उसको डाल दिया। डाल के अच्छे से मिक्स कर ले रहे हैं। अब डाल देंगे जो लहसुन हमने कूट के रखा था, पीसा नहीं है, कूट के रखा था, ऐसे ही डाल दे रहे हूँ। इसको ना फ्राई करना है ना कुछ करना है, कुछ नहीं करना, बस कूटना है और डालना है। तो अब डाल दे रहे हैं वन टेबल स्पून आशीर्वाद का आटा लेके मैं पानी में घोल बना लिया, अब उसको भी डाल दिया। ये आटा डालने से जो हमारा साग है पूरा थिक बन जाता है, गाढ़ा बन जाता है, इसलिए मैंने थोड़ी सी डालती हूँ। अगर आप लोग को पसंद नहीं है तो नहीं डाल सकते हो।
तो हम थोड़ी देर पका ले रहे हैं, जो आटा लहसुन डाला थोड़ा अच्छे से पक जाए, फिर हम परस के दिखाएंगे। तो देखिए हमारा जो ये है sag ki recipe पूरा बन के रेडी है। तो और थोड़ी देर हम मिक्स कर ले रहे हैं अच्छा से। आप देखिए एक मिनट खुला दे रहे हैं ताकि जो साग है अच्छे से पके। तो हमारा साग जो है अच्छे से पक चुका है। अब हम परस के दिखा रहे हैं। तो देखिए दोस्तों, पकने के बाद कुछ इस तरह का दिख रहा है। खाने में बहुत अच्छा टेस्ट है। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही। फिर।